कभी पेन बेचता था देश का ये मशहूर कॉमेडियन। मशहूर अंग्रेजी कवि जॉर्ज गार्डन बायरन का कहना था, जब मौका मिले हमेशा हंसे, क्योंकि इससे सस्ती दवा दुनिया में कोई नहीं है। आज की तनाव भरी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा ज़रूरत है हँसी की, क्योंकि हम हँसते वक्त अपनी सारी समस्याएँ भूल जाते हैं और उन, उस वर्तमान को जीते हैं जो हमारे सामने होता है। हालाँकि जितना आसान हंसना होता है, उससे कहीं ज़्यादा मुश्किल है हंसाना। किसी को हंसाना भी एक कला है, जिसे मनोरंजन का हिस्सा माना गया है। शुरुआत में सर्कस में जोकर दर्शकों का मनोरंजन करता था और उन्हें हंसाता था। फिर टीवी के माध्यम से लोग का मनोरंजन शुरू हुआ और टीवी ने लोग का खूब मनोरंजन किया। इससे दुनिया में कई बड़े बड़े कॉमेडियन पैदा हुए, जिन्होंने लोगों को हंसना सिखाया। ऐसे ही बॉलीवुड में एक कॉमेडियन जॉनी लीवर है, जिन्होंने भारत के दर्शकों को हंसाने के लिए कड़ी मेहनत की। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं भारत के मशहूर stand up comedian Johnny Lever के बारे में। जॉनी लीवर वैसे तो बॉलीवुड में एक से बढ़कर एक कॉमेडियन हुए, लेकिन पहला stand up comedian Johnny Lever को ही माना जाता है। 14 अगस्त 1956 को ईसाई परिवार में जन्मे जॉनी लीवर का असली नाम जॉन प्रकाश राव है। जॉनी लीवर बॉलीवुड के, के अपने शुरुआती समय में मिमिक्री किया करते थे और धीरे धीरे कड़ी मेहनत के साथ वो आज बॉलीवुड के एक हास्य कलाकार के रूप में जाने जाते हैं, जिन्हें अब तक तेरह फिल्म फेयर अवार्ड मिल चुके हैं और 350 से भी ज़्यादा फ़िल्मों में काम करने का इस बात का सबूत है कि लोगों ने उनकी कड़ी मेहनत के साथ उन्हें एक कॉमेडियन के रूप में भी स्वीकार, स्वीकारा है। परिवार की आर्थिक स्थिति मज़बूत न हो तो मुंबई में सपने पूरे करना और भी मुश्किल हो जाता है। ऐसा ही था जॉनी लीवर के भी साथ। वह घर में अपने दो भाई और तीन बहनों में सबसे बड़े थे और जिम्मेदारियों के नीचे दबे थे। ऐसे में उन्होंने Andhra education society high school में अपनी पढ़ाई शुरू की और सातवीं क्लास के बाद स्कूल छोड़कर काम के लिए मुंबई आना पड़ा। मुंबई में उन्होंने पेन बेचना शुरू कर दिया। मुंबई में वह बॉलीवुड गानों पर लोगों का मनोरंजन कर पेन बेचा करते थे। उनके बाद उनके पिता प्रकाश राज जानुमाला ने उन्हें अपने साथ हिंदुस्तान यूनिलीवर की फैक्ट्री में काम पर लगवा दिया। वहाँ भी उन्होंने लोगों का, अपने साथियों का मनोरंजन कर दिल जीत लिया।
और उनके सहकर्मियों ने उन्हें जॉनी लीवर का नाम दिया। जॉनी लीवर के अंदर के मिमिक्री कलाकार को प्रताप जैन और राम कुमार ने पहचाना और उन्हें स्टेज शो पर काम करने का मौका दिया, जहां से उनकी कॉमेडी का जादू चलता गया। 1982 में उन्हें मशहूर संगीतकार कल्याण जी, आनंद जी और अमिताभ बच्चन के साथ स्टेज शेयर करने का मौका मिला। इसी तरह एक स्टेज शो के दौरान सुनील दत्त ने जॉनी लीवर के टैलेंट को समझते हुए अपनी फ़िल्म दर्द का रिश्ता में एक रोल दिया, जिसके बाद उन्हें कई छोटे मोटे रोल मिलते चले गए। उस समय उन्होंने एक ऑडियो कैसेट कंपनी के लिए भी काम किया, जो हँसी के हंगामे नाम का कार्यक्रम बनाते थे और ये कार्यक्रम देश ही नहीं बल्कि विदेश में भी हिट रहा। अब तक जॉनी लीवर स्टेज और फ़िल्म में कई छोटे छोटे रोल कर चुके कर चुके थे, लेकिन उन्होंने कोई बड़े बजट की फ़िल्म नहीं की थी। फिर उन्होंने एक कार्यक्रम में भाग लिया, जहां बॉलीवुड के बड़े बड़े सितारे और निर्देशक आए हुए थे। वहां भी उन्होंने अपनी कला का प्रदर्शन किया। निर्देशक गुल आनंद ने उन्हें फ़िल्म जलवा के लिए रोल ऑफ़र किया। फ़िल्म जलवा की सफलता के बाद उन्हें खुद को औपचारिक रूप से भी एक हास्य कलाकार के रूप में स्थापित किया। उसके बाद उन्हें कई बड़ी फ़िल्में में काम मिलने लगा। ज़ाहिर है, पेन बेचने से लेकर एक बेस्ट कॉमेडियन बनने तक का सफ़र जॉनी लीवर के लिए आसान नहीं रहा होगा, लेकिन उनकी कड़ी मेहनत और उनकी कलाकारी ने आज उन्हें इस मुकाम पर पहुँचा दिया कि वह आर्टिस्ट एसोसिएशन के प्रेसिडेंट हैं और इसके अलावा वह मिमिक्री आर्टिस्ट एसोसिएशन मुंबई के अध्यक्ष भी हैं। साथ ही जॉनी लीवर लगभग 190 करोड़ की संपत्ति के मालिक भी हैं। दोस्तों, जॉनी लीवर का जीवन लाखों लोगों के लिए एक प्रेरणा है, जो दिखाता है कि अगर आप में टैलेंट है तो चाहे चाहे ज़िंदगी में कितनी भी मुश्किलें क्यों ना हो, मेहनत के दम पर आप अपने सपनों को उड़ान दे सकते हैं। तो दोस्तों, आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर ज़रूर बताइएगा। और ऐसे ही प्यारे प्यारे स्टोरी को देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगर वीडियो पसंद आया हो तो मेरी वीडियो को भी ज़रूर लाइक करें। मिलते हैं ऐसे प्यारे प्यारे वीडियो के साथ। Till then, bye bye.